असलाम लेकुम एब्रिवन वेल्कम टू एन अधर दे अधर व्लॉग उमीद करते हूं सब ठीक ठाक होंगे अलहम्दुलिल्ला मैं भी बिल्कुल ठीक हूं और आज को मैं व्लॉग स्टार्ट करी हूं और अभी हम लोग जा रहे हैं गाउं और फिर मैं व्लॉग करूंगी क् कुछ गैस्टाय होगे उने मिलने जाना है तो बस उनको मिलने के लिए जा रहे हैं बाकि मैं आपको अपना उट्फिट दिखाती हूं अगर आप उन्हें काफी पहले से फॉलो करते हैं तो मैंने ये शर्ट दिखाई थी मैंने लास्ट टाइम ये शर्ट जो है वह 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 पहने साथ मैंने स्लिपर्स मैं ली डुबट्ट्य ऐसे ही रेंडम ली घर पर पड़ा हुआ था तो मैंने यही दे लिया इसके साथ और मेकप मैंने बिलकुल लिए सिरफ मैंने जो है वह डॉक्टर राशियल की बीबी क्रीम लगाई है और बहुत से लोग पुछना है लाई है मैंने यह चाइनी जो कोई ब्रैने मार्केट से ली था इतिंग मैंने 200 की मिली था इतिंग सो और मस्कारा लगाया है यह एंड़ सेट बस यह तीन चीसे मैंने लगाई है और अभी हम जा रहे हैं और फिर मैं व्लॉग करती रहोंगी और एक बैड न्यूस की मेरे च कुछ करते हैं इसका भी ओके जी तो अभी हम लोग जा रहे हैं गाउं और एस ओपीज मस्ट आए मास्क पहन लेते हैं उतार लेते हैं और बस ही चलता रहता है कभी तो याद बोल जाता है और कभी पहन लेती हूं कभी नहीं बच्चर यह बात ज़रू बोलूँगी कि एस फिर थोड़े दिर बैठे ब ki द्याए चाए वगर पी असके बाद हम लोग आ गयेते पिक्चर्व पक्लिक करने के लिए कजिन की साथ तो भी हमने यहां पिक्चर्व पक्लिक कर ली हैं और अभी हम लोग ओपस घर जा रहे हैं संसेट के पास पक्चर्व पक्चर्व और जो है उसके बाद हम लोग चले जाएंगे घर पे और ये भाई है मेरा और इसके साथ कजन है तो फिर मिलती हूं तो हम लोग गए थे गउन से वापस आ गए हैं और मैंने इतना जादा व्लॉग नहीं किया मुझे पता है क्योंकि जब आप एक मिनट जब आप अपनों के साथ टाइम स्पाइन केड़ते हैं तो बिल्कुली वाउप करने के याद नहीं रहता तो से मेरे साथ भी ये सिच्विशन और कमीने कजन ने मेरे नाखुन भी तोड़ दिया ये देखे इनी जाला मुझे यहां पर देड़ दो रही है खेर हमने बहुत इंज्वाई किया पिचर्स वगयरे ली और तकरीबन हम लोग गए थे दो बज़े और अभी बज़ रहे सारच है वापस आ गए है और अभी मै मैंने कैमरा उठाया तकरीबन एक हफटे के बाद का ये कलिप है तो एक हफटे पहले मैंने थोड़ा सब लॉग बनाया था उसके बाद मैं बेजी होगी थी तो अब मैं यहां पे कबाब का मसाला जो है ना वो कोट रही हूँ कूटा कोटी कह रही हूँ क्योंके जो है वो बनाने थे और साथ जो है वो बिर्यानी बनानी थी तो मैं उसी के लिए जो है ना वो टैक्सर त्यार करी हूँ सिंपल जो है वो इसमें मैंने डाली थी दाल और चेकिन और उनको बॉइल कर लिए और जो भी आपने मसाले वगरा डालते हैं वो बॉइल करके फिर अच्छे स लेकिन आज थोड़ा ऐसा मसला हो गया था तो फिर हमने जो आना वह उपर इकाम करने हैं शुरू करें और आपको पता है जो हमारे नीचे वाले किशन होते हैं कितनी इच्छे से मैंटेन अगयर होते हैं उपर वाले किचन में तो हम लोगों ने ऐसे पता हैं क्या क्या रखा होता है स्टोर रूम की तरह ही हमने उपर वाली किचन बनाए होते हैं और जो है वो सीडियों के नीचे जैसे हम लोग मोटर बना देते हैं लेकिन बाहर अगर हम देखें जिनोंने घर की डेकुरिशन्स पगेरा करवाई होती है हमारे पंजाबियों में तो यह टिकें बना ली में है लोग इतने अच्छे से इस नो डेकॉर करते हैं सो ये बात मुझे याद आ गई तो यहां पर कबाब की टिकीं मैंने बना ली है कुछ इस प्लेट में हैं तो जो है बस यहां पर बंगी थी क्यूंकि आज जुम्हा है और जो है वो मैं उठी ती तो ज जाना था, तो मैं घर पर ही थी, तो बस अब मैं यह आपी बिर्यानी बनाने लगी हूँ, सिंपल, जो है, ओयल डाल के और जो भी आपके मसाले वगरा होते हैं, इसकी मैं आपको क्या रेसिपी बता हूँ, साथ-साथ आप लोग रेसिपी देखें, साथ-साथ मैं आप लोग उससे बाते करते हूँ, मैं बहुत जादा देमोटीवेट हूँ थी, एक्चली मेरे कुछ भी करने का दलने चाह रहा हूँ, इतने दिन से मैं वीडियो भी नी बना रही थी, साथ-साथ रेसिपी भी देखनी है, और अगर कोई बात हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, सो यहां पर मैं एक चीज कहना चाहूँगी, आप लोग बोलेंगे लेक्चर देना शुरू करता हूँ, पर किसे दी सौन भी लेनी चाहिए दिया, कदी कोई गालचंगी भी लागचंद दिया, सो बहुत से लोग पूछते हैं, और मेरे पास मैसेजिस भी आते हैं, कि जो है वो, आपके पैरेंट्स कैसे मानें इन सब के लिए, या फिर जो है वो, अगर आप ये सब करती हो, तो फैमली को कैसे जो है न, वो कन्वेंस किया, देखो यार एक चीज बताओं, आप एक छोटी चुड़िया लाते हो न, तो आप उसको एक पंजरे में बंद करते हो, जब तक आप उसको उस पंजरे में बंद रखते हो न, तो वो वहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं, जब आप उसको फ्रीडम देते हो उस परिंदे को, तो वो परिंदा जाता जरूर है बाइर लेकिन घूम फिर के वहीं पे आता है तो ये फैक्ट हमारी लाइफ में मैटर करता है कि अगर हम किसी रिष्टे में अपने रिष्टे में फ्रीडम देते हैं किसी चीज़ को relationship میں relationship میں بات کر لیں अपने बच्चों के बात کر لیں अपने बहन भाईों के किसी भी चीज़ पे ये fact जो आप्लाई जरूर होता है जब आप अपने बच्चे को freedom दोगे तो वो ज़रूर जाएगा हर चीज़ करेगा लेकिन वो वापस वहीं पे आएगा जहां पिर उसका ठीकान है तो और कुछ भी चुपा के नहीं करेगा और उनकी इज़त का ख्याल भी रखेगा अपनी इज़त का भी रखेगा और हर चीज़ शेयर करेगा तो वो कहते हैं कि हम अपनी फैमिली को बहुत सी मेरे पास एक दू लोटकें के मेसेज है कि हम योट्व कर रहे हैं लेकिन ना हमारी फैमिली को नहीं पता हम अपना फैस बीन दिखा दे लेकिन फिर बिर भी उन्हें नहीं पता सो यार उन्ने बताओ और अगर चलो उन्ने नहीं भी पता अगर उन्हें बाद में पता चले तो अगर उन्हें दुख नहीं होता है इस चीज़ का कि बच्चों ने चुपाया तो इत्सो के लेकिन अगर आपके पेरेंट्स को इस चीज़ का होता है कि आपके बच्चों ने नहीं बताया तो आप उनको ये चीज़ जरूर बताओ जब आप उन्हें समझाओगे ये चीज़ बोलोगे तो वो खुद आपको freedom देंगे और फिर आप भी जो है न वो इजी तरह से चल पाओगे मतलब अच्छे से कर पाओगे वो चीज़ और आपको कोई tension और डर भी नहीं होगा तो यहां पर मेरी बिद्यानी बन गी थी मसाला बनाया फिर उसके उपर मैंने चावलों की लेर लगाई फिर उसके उपर मैंने मसाले की लेर लगाई फिर थोड़ा सा जर्दे वाला कलर भी लगाया और हमें इसको दम के लिए रख दूँगी और साथ-साथ मैंने अपनी नेल पेंट भी रिमूफ कर ली थी यह मुझे नमाज पढ़नी थे भी और जो है वो बस मैं इनको दम पे रखे किचन भी सारा साफ सुत्रा करूँगी क्योंकि बहुत ही खिलारा मच जाता है हम कुछ भी मतलब बनाने लगे न किचन बहुत घंदा हो जाता है भी तो मैं ये भी उठाऊंगी लेकिन अब मैं नमाज पढ़नी है और अब जो है न बस दुबारा बैक टू वर्क क्योंकि मैं आज उठी ले तकरीव इन बारा बज़े और ये फिर करते करते न अब ये दो डाई बज़ गे मैंने सारे बरतंद होने है और मेरे व्लाग में बरतंद होने को ना मिले ऐसा तो हो नहीं सकता न तो बरतंद होना तो मस्टे और बहुत से लोग मुझे से पूछते हैं आप हैंड फीट पे क्या लगाती हैं आप हमें बताएं, आप अपनी हैंड रूटीन शेयर करें यार मैं कुछ भी नहीं लोनी साही है मैं बहुत जादा सुसना रात को सौने से पहले जो है ना, वो YC की हैंड फूट क्रीम लगा लेती हूं वो भी जिस दिन मुझे याद रहे वरना लेकिते में चीज़ां बहुत शोकना होनी है लेकिन लगा नहीं सकती लगा नहीं सकती का मतलब है सुसनों भूल चाती हूं, याद नहीं रहता और सद्धियों में फिर उटने का दिल भी नहीं करता है सद्धिया लाव तो फिर जो है ना मैसे अगर आप लेना चाओ तो वह वाईसी की हैंड फूट क्रीम काफी अच्छी है और रीजेनेबल प्राइस में पांसो के अंदर अंदर आपको जो है ना मिल जाएगी और अब मुझे इस टाइम इतनी पतीले में जो है ना वो जादा अच्छी बिरियानी बनती है और बहुत ही मज़े की बनती है अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूंगी और फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ चावल ना थोड़ी से जादा बॉयल हो गए थे बने थे बिरियानी से जादा अच्छे ना कबाब बने थे तो बाकी जो है वो बस अब मैं सब को जो है वो प्लेटों में डाल के दे दी और मैंने खुद अब से चके भी नहीं गए भी मैं थोड़े से चके थे तो अच्छे बन गए थे जो लोग कहते हैं कुकिंग का यार मैं सब काम करती हूं कुकिंग भी करती हूँ जाड़ों पोचा भी कर लेती हूँ जिस दिन हमारी हलपर नहीं आती सो लड़कियां हर काम ही कर लेती है obviously मेरी माँ होड़ी नहीं भी चंगी नहीं है क्या कह नहीं पुत तु अराम नबै मैं रूटी भी तोड़ के तेरे मुझे पोनी है वह वाला हिसाब नहीं है so alhamdulillah मैं सारे काम कर लेती हूँ और मुझे काम करना कोई बुरा नहीं लगता मुझे कुकिंग करना वैसे ही पसंद है और जिस दिन मेरा मूरों मैं खुशी कर लेती हूँ और गरवालों की तरफ से भी ऐसा कोई प्रेशर नहीं है बट आविसली मॉमा यह जरूर कहती है काम का हर किसी की माँ कहती है बट फिर मॉमा यह भी कहती है कि सारे जिन्दगी नहीं काम मिंग करना मैं खैरा बापा भी यह बात कह देता है तो बस कभी कबार कर लेती हूँ और फिर लड़कियां तो ऐसी होती है ना माँ बाप की लाट लिया और नाजुक नाजुक दिल की होती है या लड़कियां बस मेरे बापा अमा यही कहते है कि लड़कियां बहुत नाजुक दिल की होती है चलो जी बहुत गल्ला हुए और फिर मिल दे है नेक्स व्लॉग में जब तक के लिए लाफ़ेज